नमस्कार दोस्तों, मैं तलिव मच्छा अरन भूमी समाचार की इस रिजडल पेज में फिर से स्वागत करती हूँ मैं इस वक्त मौझूद हूँ गवर्मेंट हायर सेकेंडरी स्कूल गंगा में यहाँ पे आज बहुत ही अनुखा जो रेली है वो आयुजित किया गया था हम देख सकते हैं कि यहाँ पे तबेको फ्री स्कूल के लिए जो बैनर लगा हुआ है इसमें हम जानते हैं कि जितने भी स्कूल है उसके 100 मिटर के दाएरे के अंदर किसी भी नश्यले पधार्त जिसमें अलकोहल हो गया तबेको हो गया और बीडी सिगरेट जो जिस प्रकार के जो जितने भी ऐसे जो नश्यले पधार्त है वो सारे बैन्ड है और उन्होंने आज इसके प्रदर्शन के लिए कुछ रेलिया निकाली है और इसके साथ उनके टीचर्स भी जुड़े रहें आये देखते हैं उन्होंने किस प्रकार से ये रेलिया की है सिगरेट पीना छोड़ दो बीमारी से दूर नो बीमारी से लेखते हैं उन्होंने किस दूर्शन के लिए रेलिया आये झाली है प्रेखते हैं छोड़ेते हैं वो दो दोड़ेते हैं और दो जो दो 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 वो वो झाल झाल बच्चे हमारे बहुत अबेडियन हैं लेकिन आपके दुकानों में जो नशे की चीजे भिक्री होती है हमारे बच्चे उनके उमर कम है नहीं जानके खाप भी लेते हैं आप लोग को मरा करना चाहिए यह बच्चों यह आप लोग के लिए नुकसान है प्लेस सभी दुकानदारों से हमारा यही रिकोईस है कि नशे की चीजे बच्चों को ना दिया जाएं और फाइनली स्लोगन दुबार पेश किया जाएगा आप लोग बोलें एक साथ बोलेंगे हम बोलेंगे आप स्लोगन के जवाब देंगे हमारे साथ एक भुकानदा शामिन हो चुके है एक भाई जो दुकान चलाते है आपकी मनजूर है जो हम स्लोगन करर रहे या जो हम देनी निकार रहे आप सही सोचतेハे या तैंक यू कि यह हमारे बच्चों की जिल्दी ही का सौवाल है पेड़ान लोले ले आप लुआ के विगे तबाको खाओगे तो गण डाओगे अबाद कुखाओंगे तो कुछ मर जाओंगे छोड़ो छोड़ो पीरी सिर्ट छोड़ो जगरत साला बहुत करस्ता जगरत साला बहुत करस्ता यह दब हर सेकेंडरी स्कूल यहां हमारे एक हजार के आसपास बच्चे पढ़ते हैं हम सभी तीचर्स हमेशा इलर्ड होते हैं कि बच्चे कुछ ऐसे खराप आदते ना सकें जिससे उनके जिंदगी उनके जो फ्यूचर है वो बरबात हो जाए हमारे बच्चे खुट इलर्ड हैं दुकानों में अगर कहीं नशे की चीजे हो तो बच्चों के हाथ में ना आए यह हमारी कोशिश है और हमारे देश आजा हुए 75 यर्स हो चुका है इस मोसब को बनाते हुए हम हर दिन कुछ ना कुछ बच्चों के लिए सोचते हैं या समाज के लिए सोचते हैं कि समाज में कुछ ऐसा काम ना हो जो बच्चों के लिए नुकसान दायक हो इसलिए आज हम लोंने तवेगों को लेके नशे को लेके कि दुकान में जहां भी अब फैक्टरी है तो दुकानों में भी नशे की चीज़े मिलेगी ही लेकिन हम सोचते हैं कि हमारे बच्चों को इन नशाकोरी की चीज़ों का असर ना हो उनके सामने ना आए तो हमारे बच्चे भी अलर्ड हैं हर कोई बच्चा चाहता है उनके जिन्दगी सुखी हो अगर सुखी जिन्दगी होना है तो इन सब चीज़ों से दूर होना जरूरी है